स्टूडेंट, आज हम पढ़ रहे हैं horse and cart problem. Horse का मतलब घोड़ा एंड कार्ट मतलब गाड़ी। Horse and cart problem. ये देखो आपके पास ये क्या है, एक गाड़ी है। ये क्या है आपके पास, एक हॉर्स है। ये हॉर्स गाड़ी से क्या हुआ है, जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब देखो जो गाड़ी है अपने पास, ठीक है, उसके अंदर आप, उसके नीचे आपने कौन सा वेट लटका रखा है, डब्लू वन, ठीक है। जो आर वन है, ठीक है, आर वन जो है वो क्या करेगा, इसको बैलेंस करके रखेगा डब्लू वन वेट को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपके पास क्या है, टेंशन इस साइड में लग रही है और जो हॉर्स है वो अपनी तरफ इसको क्या कर रहा है, खींचने की कोशिश, और जो आपके पास गाड़ी है वो अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। गाड़ी अपनी तरफ खींचने की और हॉर्स अपनी तरफ खींचने की। तो इसके अंदर टेंशन इस डायरेक्शन में होगी और इसके अंदर टेंशन इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है। अब देखो जो अपने पास हॉर्स है उसके अंदर आपने वेट कौन सा लगा रखा है, डब्लू टू, और जो are to है वो क्या किसको बैलेंस कर रहा है, डब्लू टू को, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपके पास क्या है, हॉर्स, ठीक है। हॉर्स को आपने एच से रिप्रेजेंट कर दिया और कार्ट को आपने सी से रिप्रेजेंट कर दिया। अब देखो इसके अंदर आपके पास को क्या आ गया, यहाँ से आपके पास आ गया आर, ठीक है। जो आर है यहाँ पे आपका कौन सा एंगल बन रहा है, थीटा, ठीक है। जिस साइड में आपका एंगल थीटा होता है उस डायरेक्शन में आपका क्या होता है, आर कोस थीटा, और जो उसके परपेंडिकुलर साइड में क्या होता है, आर साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या था, आर था, यहाँ पर आपके पास हो गया आर कोस थीटा, यहाँ पर आपके पास हो गया आर ए साइन थीटा, ठीक है। अब देखो इसके अंदर जो फोर्स है वो इस साइड में लग रहा है और इसके अंदर जो फोर्स है वो इस डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है, फोर्स। अब देखो इसके अंदर आपको क्या करना है, here the weight W one of the cart C is balanced by the reaction R one of the ground. जो वेट आपने डब्लू वन लटका रखा है उसको बैलेंस कौन करेगा, आर वन, ठीक है। आर वन क्या है आपके पास, रिएक्शन ऑफ द ग्राउंड. अब देखो the weight W two of the horse, जो वेट डब्लू टू है वो आपने कहाँ पे लटका रखा है, उसके ऊपर, हॉर्स के ऊपर, ठीक है। The weight W two of the horse H W H is balanced by R two of the ground. जो वेट डब्लू टू लटका रखा है उसको कौन बैलेंस करेगा, R two. The horse pull the cart with a force T in forward direction. Horse अपनी तरफ क्या करेगा, गाड़ी को खींचेगा, ठीक है, पुल्स मतलब खींचेगा। वे with a force T in forward direction. T किसकी डायरेक्शन में लग रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में।
The cart pulls the horse with the same force T in backward direction. ये कार्ट मतलब जो ये गाड़ी है, ठीक है, ये भी क्या कर रही है, अपनी तरफ इसको खींचने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये इसमें क्या होगा, टी किसकी डायरेक्शन में लगेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। अब देखो, then these two force are balance, ये दोनों फोर्स क्या हो रहे हैं, balance. While pulling the cart, the horse pushes the ground backward with his feet by a force F is inclined at an angle theta with the horizontal. देखो जो while pulling का मतलब क्या होता है, pulling the cart, pulling का मतलब खींचना अपनी तरफ, ठीक है। The horse pushes, pushes का मतलब धक्का देना, the ground backward with his its feet of a force. जो ये जो घोड़े के जो पैर होते हैं वो किस, जो वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, फोर्स को। Inclined at an angle theta with the horizontal, कौन सा एंगल बना रहे हैं, थीटा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के साथ। As a reaction the ground exist force R of the horse and which is equal and opposite to the force, ठीक है। जो आपके पास ग्राउंड एग्जिस्ट कौन सा फोर्स कर रहा है, एफ, ठीक है। तो उसके अंदर आपके पास क्या हो रहा है, देखो exist of the force R on the horse on which the equal and opposite to the force F. जो आर है, ठीक है, जो आपके पास आर है वो इक्वल और अपोजिट किससे है, फोर्स से। Here R can be resolve into two rectangular component. फिर आपने क्या किया, आपके पास एक आर कंपोनेंट था, ठीक है, आप उस, आपने उस आर कंपोनेंट को दो, दो कंपोनेंट में तोड़ लिया, एक तो आर कोस थीटा और एक आर ए साइन थीटा। तो R can be resolve into two rectangular component, R sine theta vertically upward and R cos theta along the horizontal. जो आपने आर कोस थीटा है वो वर्टिकली अपवर्ड और आर साइन थीटा हॉरिजॉन्टल में ले लिया आपने। The component R cos theta tends to move the cart forward. जो आर कोस थीटा है कंपोनेंट वो कार्ट को किसकी तरफ मूव करवा रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। This motion is opposed by the force of friction F. ये वाला जो मोशन हो रहा है इसको अपोज मतलब इसके अपोजिट क्या लग रहा है आपके, force of friction between cart and the ground, गाड़ी और ग्राउंड के बीच में। The cart will be move only R cos theta क्या हो जाएगा आपके पास, बड़ा हो जाएगा किससे, एफ से। अब देखो इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है apparent weight of a man In lift elevator, ठीक है। इसके अंदर देखो सबसे पहले आपके पास आता है when elevator is at rest. जब आपका elevator किसकी पोजीशन में हो, रेस्ट पोजीशन में हो। रेस्ट पोजीशन में होगा तो उसके अंदर एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो, और उसके अंदर फोर्स भी क्या हो जाएगा, जीरो। अब देखो इसके अंदर वेट क्या लग रहा है, एम जी। आर क्या कर रहा है, वेट को क्या कर रहा है, बैलेंस कर रहा है, ठीक है। अब ये क्या, ये किस पोजीशन में है आपका, रेस्ट में। रेस्ट में है तो इसमें एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो net force on the person भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखो R minus M G is equal to zero, R weight है, आर क्या है, sorry normal reaction, M G क्या लग रहा है, वेट, तो आर क्या है, ज़्यादा लग रहा है, ठीक है, इससे एम जी से, तो आर में से क्या सब्ट्रैक्ट कर दे, R minus M G is equal to zero, ठीक है। R minus M G is equal to zero, M G को इस साइड में लेके आएँगे तो क्या हो जाएगा, R is equal to M G. ये क्या हो गया, इक्वेशन फर्स्ट। इसके अंदर आपके पास क्या आ गया, जो apparent weight is equal to the actual weight of the person. जो अपेरेंट वेट है वो किसके इक्वल आ गया, एक्चुअल वेट के, R is equal to M G. इसके अंदर जो आपके पास सेकंड केस बनता है वो क्या बनता है, when the elevator is moving in upward direction with acceleration A. इसके अंदर जो आपका elevator है वो किसकी तरफ मूव करेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में, विद एक्सेलरेशन ए, किस एक्सेलरेशन के साथ, ए एक्सेलरेशन के साथ, ठीक है। तो वेट क्या लगा रखा है, एम जी लगा रखा है, यहाँ पर आपने क्या रख रखा है, elevator, ठीक है। और आर क्या है आपके पास, जो वेट है उसको क्या कर रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं। तो इसमें आपका elevator किसकी डायरेक्शन में है, अपवर्ड डायरेक्शन, अपवर्ड मतलब ऊपर की तरफ है, ठीक है। और एक्सेलरेशन क्या लग रहा है, ए लग रहा है, कौन सी डायरेक्शन में, अपवर्ड डायरेक्शन में। अब देखो net upward force on the person, जो नेट अपवर्ड फोर्स लगेगा पर्सन के ऊपर वो क्या लगेगा। अब आपको पता है कि आपका न्यूटन का सेकंड लॉ क्या आता है आपका, F is equal to M A, ठीक है। एम में क्या होता है इसके अंदर मास, ए क्या होता है इसके अंदर एक्सेलरेशन, एफ क्या होता है force. F is equal to R minus M G. ये आर माइनस एम जी कैसे आया, देखो ये किसकी डायरेक्शन में, आप कौन सा केस कर रहे थे, when the elevator is moving in upward direction. आपका elevator किसकी डायरेक्शन में मूव करे, अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, with acceleration A, A acceleration के साथ, ठीक है। अपवर्ड डायरेक्शन मतलब ये ऊपर की तरफ क्या हो गया, ज़्यादा चला गया, ठीक है। तो आप इसमें से आर में से क्या सब्ट्रैक्ट करोगे, एम जी, क्योंकि ज़्यादा में से कम सब्ट्रैक्ट करते हैं ना तो ऊपर की तरफ गया है elevator अपना, तो आर माइनस क्या रख दोगे, एम जी। तो यहाँ से आपके पास आ जाएगा F is equal to R minus M G. अब आपको पता है कि आपका न्यूटन्स का सेकंड लॉ क्या होता है, F is equal to M A, ठीक है। तो एफ इज इक्वल टू आपके पास निकला है R minus M G. F की जगह आप क्या पुट कर दोगे, एम ए।
ठीक है। तो F is equal to R minus M G, F की जगह आपने पुट कर दिया एम में, आर माइनस एम जी है, ठीक है। अब आपके पास आर आपने इस साइड रख लिया, ठीक है, इसको इस साइड लेके आओगे तो आपके पास आ जाएगा M A plus M G, ठीक है। यहाँ से आप क्या करोगे, M A plus M G, M क्या है, दोनों में से कॉमन है, तो R is equal to M into A plus G. ये किसकी वैल्यू आ गई आपके पास, जब आपका elevator किसकी डायरेक्शन में मूव कर रहा था, अपवर्ड डायरेक्शन में, और किस एक्सेलरेशन के साथ, ए एक्सेलरेशन के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास जो आर है, ठीक है, आर है जो इसको बैलेंस कर रहा था वो क्या है, ज़्यादा है किससे, वेट एम जी से। ज़्यादा क्यों है, क्योंकि देखो आर किसकी डायरेक्शन में लग रहा था, ऊपर की डायरेक्शन में, और आप कौन सा केस कर रहे थे, केस कर रहे थे जब आपका elevator किसकी डायरेक्शन में मूव करे, अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। अपवर्ड डायरेक्शन में वेट कौन सा लग रहा था, एम जी, तो ऊपर वाला क्या था, ज़्यादा था, नीचे वाला क्या था, कम था, तो आर क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा किससे, एम जी से। इसके अंदर आपके पास कंक्लूजन क्या निकलेगा, the apparent weight of person becomes more than the actual weight. जो अपेरेंट वेट होगा पर्सन का वो मोर मतलब ज़्यादा होगा किससे, एक्चुअल वेट से। When elevator is accelerating upward, जब आपका elevator किसकी डायरेक्शन में एक्सेलरेट करेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में, तब क्या होगा आपके पास, apparent weight of a person becomes क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा किससे, एक्चुअल वेट से।